Hello guys, welcome to my YouTube channel Prakash pharmacy. Prakash pharmacy में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं comfer LXT syrup के बारे में। comfer LXT जिसे कि lifecome pharmaceutical private limited इसे बनाती है और इसका जो साल्ट होता है वो होता है ferrous Ascorbate, जिसे हम एलिमेंटल आयरन कहते हैं, वो होता है तीस एम जी, थर्टी एम जी और फोलिक एसिड होता है फाइव हंड्रेड एम सी जी अर्थात पाँच सौ एम जी और वहीं जो मेथाइकोबालामिन होता है वो होता है फाइव हंड्रेड एम सी जी अर्थात पाँच सौ एम सी जी मेथाइकोबालामिन होता है। और वहीं एल-लाइसिन की बात करें जो कि यह एक अमीनो एसिड है तो यह होता है सेवेंटी एम जी अर्थात सत्तर एम जी में ये होता है। तो ये चार साल्ट से मिलकर के बना है जो कि एनीमिया के लिए बहुत ही बढ़िया सिरप है। इसे एनीमिया में इस्तेमाल किया जाता है। एनीमिया में लोगों की समस्याएं वो होती हैं कि उनको खून की कमी होती है। अगर लोगों की खून की कमी ज़्यादा हो, hemoglobin की मात्रा कम आए, तो ऐसे लोग इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दस एम एल सुबह और दस एम एल शाम लेनी होती है। खाना खाने के बाद दस एम एल पानी मिला करके आप लें, दस एम एल सिरप और दस एम एल पानी, तो अच्छा रिस्पांस देता है। कुछ लोगों को आयरन ज़्यादा देने से उनके अगर लीवर प्रॉब्लम होती है, उनको दस्त की समस्याएं ज़्यादा होती हैं। तो अगर ज़्यादा दस्त आने लगे लोगों को तो ऐसे लोग पाँच एम एल सुबह और पाँच एम एल शाम ही लें, बेटर रहेगा। अब हम इसके कुछ और भी यूजेज जानें तो इसको प्रेगनेंसी में इस्तेमाल किया जाता है। प्रेगनेंसी में अगर खून की कमी आपको महसूस हो रही हो या अगर पेशेंट की किसी भी तरह की ऐसा कोई लक्षण जिससे दिखे, जैसे कि अगर उसको खून की कमी हो रही है, कमजोरी हो रही है, तो ऐसे लोग इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच एम एल सुबह और पाँच एम एल शाम इस्तेमाल करिए, अच्छा रहेगा और कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। अगर hemoglobin की कमी ज़्यादा महसूस हो रही है तो दस एम एल सुबह और दस एम एल इस शाम को इस सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। प्रेगनेंसी में अगर इस्तेमाल करनी है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें, अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले लें, जैसा आपको डॉक्टर सजेस्ट करे आप उस हिसाब से इस सिरप का इस्तेमाल करें। अब हम उस इसकी कुछ साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो साइड इफ़ेक्ट में वही समस्याएं होती हैं कि इस सिरप को लेने के बाद दस्त होने लगती हैं। अगर दस्त ज़्यादा महसूस होने लगे हो या आपको ऐंठन पेट में ज़्यादा महसूस हो, पेट में दर्द होने लगे हो या अनपची सी लैट्रिन होने लगी हो, तो ऐसी सिचुएशन में आप इस सिरप का इस्तेमाल न करें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। तो ये हुई कुछ comfer LXT syrup की जानकारियाँ। वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कोई सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।